नमस्कार, आप देख रहे हैं Jansatya News और मैं हूँ आपके साथ भारती सिंह। खबरों की शुरुआत करते हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब सीबीआई सुशांत सिंह राजपूत डेथ केस की जाँच कर रही है। मुंबई पुलिस से हैंड ओवर की प्रक्रिया शुरू हो गई है। सीबीआई की टीम अभी बांद्रा पुलिस स्टेशन के भीतर ही थी। सीबीआई की अधिकारी बांद्रा एसएचओ और आईओ से मिल रहे हैं। अब तक के लिए कुल छप्पन बयानों का हैंडओवर सीबीआई मुंबई पुलिस को दे चुकी है। बता दें कि मुंबई पुलिस ने अपनी अब तक की पड़ताल में इंडस्ट्री और इस केस से जुड़े कुल छप्पन लोगों के बयान दर्ज किए हैं। इसके अलावा फोरेंसिक रिपोर्ट, घटनास्थल की पंचनामा रिपोर्ट, ऑटोप्सी रिपोर्ट, सुशांत के तीनों मोबाइल फोन्स, उनका लैपटॉप, कपड़े जिन्हें पहनकर उनकी डेड बॉडी फंदे से झूलती हुई मिली थी, मोबाइल की सीडीआर एनालिसिस, बांद्रा पुलिस की केस डायरी, कंबल, वो बेडशीट जो सुशांत के कमरे में थी, वो कपड़ा जिसका फंदा बनाकर सुशांत सिंह फांसी पर दिखे थे, कुर्ता, मग, प्लेट जिससे सुशांत सिंह राजपूत ने जूस पिया था, सीसीटीवी की डीवीआर जैसी तमाम चीजें सुशांत केस में हैंडओवर की गई हैं सीबीआई को। इतना ही नहीं, सीसीटीवी फुटेज, डीवीआर और बिल्डिंग का वो कैमरा जिसमें 13 से 14 जून तक की रिकॉर्डिंग हुई है। इसके अलावा उस जगह पर मौजूद फॉरेंसिक स्पॉट भी सीबीआई मुंबई पुलिस से लेगी। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। फेसबुक कंट्रोल को लेकर विवाद थमता नजर नहीं आ रहा है। कांग्रेस ने एक बार फिर एक कार्टून के जरिए बीजेपी और आरएसएस पर निशाना साधा है। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने कार्टून को शेयर करते हुए लिखा कि ये न्यू India है। कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला की ओर से शेयर किए गए कार्टून में एक शख्स सफेद शर्ट और खाकी की हाफ पैंट पहनकर फेसबुक के लोगों पर हाथ रखकर कसम खा रहा है, शपथ ले रहा है और कह रहा है कि मैं मार्क जुकरबर्ग द्वारा स्थापित सभी नियमों का पालन करूँगा और अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल में Facebook hate speech rules collide with Indian politics heading से प्रकाशित रिपोर्ट से पूरा विवाद खड़ा हुआ है। रिपोर्ट का दावा किया गया कि फेसबुक भारत में सत्तारूढ़ बीजेपी नेताओं के भड़काऊ भाषण के मामले में नियम कायदों में ढील बरतता है। रिपोर्ट में बीजेपी विधायक टी राजा सिंह के एक विवादित पोस्ट का जिक्र था। फेसबुक कर्मचारियों का कहना है कि उन्होंने टी राजा सिंह की पोस्ट का विरोध किया था और इसे कंपनी के नियमों के खिलाफ माना था, लेकिन कंपनी के भारत में टॉप लेवल पर बैठे अधिकारियों ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया।
समाजवादी पार्टी के नेता हरवीर प्रजापति ने जहर खाकर खुदकुशी करने की कोशिश की। उन्होंने मुलायम सिंह यादव के पौत्र और पूर्व सांसद तेज प्रताप यादव समेत कुछ स्थानीय नेताओं पर प्रताड़ित करने के आरोप लगाए हैं। हरवीर प्रजापति ने Social Media पर तेज प्रताप के खिलाफ पोस्ट लिखा है। फेसबुक पर पोस्ट डालने के बाद हरवीर प्रजापति ने कुछ जहरीला पदार्थ खा लिया। इसके बाद सपा नेता को पार्टी जिलाध्यक्ष ने बाहर का रास्ता दिखा दिया है। पद से हटाए जाने के बाद हरवीर सिंह प्रजापति ने कहा कि पूर्व सांसद तेज प्रताप यादव लोगों को केवल उकसाते हैं। उन्होंने कहा कि उन्हें पार्टी से निकाला जाना कोई समस्या नहीं है। जांच के बाद पार्टी वापस ले लेगी। हरवीर सिंह ने कहा, जो लोग पार्टी के खिलाफ षड्यंत्र करते हैं उनसे मुझे मानसिक पीड़ा है। रोज मेरे खिलाफ एक नई शिकायत पुलिस कप्तान में दी जाती है। बढ़ते अगली खबर की ओर। नवी मुंबई क्राइम ब्रांच ने एक ऐसे गिरोह का भांडाफोड़ किया है जो इस्तेमाल किए हुए सर्जिकल हैंड ग्लव्स को धोकर बेचता था। पावने एमआईडीसी क्षेत्र के एक गोदाम में छापेमारी में तीन टन इस तरह के ग्लव्स जब्त किए गए हैं। नवी मुंबई क्राइम ब्रांच इस मामले की जांच कर रही है। मिली जानकारी के अनुसार इस धंधे से जुड़े लोग वॉशिंग मशीन के जरिए इन ग्लव्स को धोते थे। इसके बाद ड्रायर से सुखवाकर फिर से पैक कर बाजार में बेचते थे। जब्त किए गए इन ग्लव्स की कीमत लगभग छह लाख रुपए बताई जा रही है। इस बारे में पुलिस अधिकारियों का कहना है कि जितनी मात्रा में ये ग्लव्स बरामद हुए हैं, उनसे लगता है कि इन्हें अस्पतालों और दूसरे मेडिकल संस्थानों से खरीदा जा सक, जाता था, फिर इन्हें गोदाम में लाकर चेक किया जाता था। इसके बाद धो सुखाकर दोबारा से पैक कर बाजार में बेच दिया जाता था। इन्हें साफ करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले रसायन की भी जांच हो रही है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। चंद्रयान टू के ऑर्बिटर को चांद की कक्षा में पहुंचने के आज पहुंचे हुए आज एक साल पूरा हो चुका है। इस साल में चंद्रयान टू के ऑर्बिटर ने चांद की कक्षा में 4400 चक्कर लगाए हैं। इसरो के वैज्ञानिकों ने उम्मीद जताई है कि इस ऑर्बिटर में अभी इतना ईंधन बचा है कि यह अगले सात सालों तक काम करता रहेगा। साथ ही धरती पर हमें नई नई जानकारियां भेजता रहेगा। इसरो के अनुसार अभी चंद्रयान टू के ऑर्बिटर के सारे उपकरण सही काम कर रहे हैं। चंद्रयान टू की लॉन्चिंग 22 जुलाई उन 2020 को हुई थी। ठीक एक साल पहले 20 अगस्त को इसने चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश किया था। इसरो ने कहा कि चंद्रयान टू के बाकी दो हिस्से यानी विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर सफल नहीं हो पाए, लेकिन हमारा ये ऑर्बिटर अभी कई सालों तक काम करता रहेगा। इसमें मौजूद आठ अत्याधुनिक उपकरण लगातार चांद की नई जानकारियां हमें पहुंचाते रहेंगे। इस साल ऑर्बिटर चंद्रमा की सतह से 100 किलोमीटर ऊपर की गोलाकार कक्षा में चक्कर लगा रहा है। इसरो वैज्ञानिक जरूरत के मुताबिक इसकी ऊंचाई 25 किलोमीटर कम ज्यादा करते रहते हैं ताकि किसी तरह का कोई हादसा न हो।
फिलहाल खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए Jansatya News के साथ। शुक्रिया।